Hello friends and welcome to RECKON online classes. दोस्तों, मैं आज आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ शेयर करने वाला हूँ। During my 14 years of experience in teaching, I have came across many students जो कि अपनी तैयारी बीच में छोड़ देते हैं या फॉर्म भरने के बाद उतना अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाते जितना उनमें कैलिबर है। क्या कारण है जिस वजह से वो अपना उतना पोटेंशियल यूज नहीं कर पाते जितना उसमें पोटेंशियल है? आज मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगा जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आपसे गलती कहां हो रही है और आप अपने पोटेंशियल का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कैसे करें। मैं आपको एडवाइस करूंगा कि जो भी बात मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं उसको एक ए फोर शीट में आप लिख लें, सो डेट कि आप टाइम टू टाइम इम्प्रोवाइज कर सकें अपने कैलिबर को, अपने पोटेंशियल को विद द राइट एटीट्यूड। तो आइए समझते हैं कि गलतियां कहां होती है और आपको क्या स्टेप्स लेने हैं जिससे कि गलतियां ना हो और आप अपने पोटेंशियल का पूरा इस्तेमाल करके GATE इंजीनियरिंग सर्विसेज या पीएसयू को इजीली क्रैक कर सकें। तो मैं आपको पहली चीज जो बताना चाहूंगा इसके अंदर वो है कि आपका मोटो क्या है। आप GATE करना चाहते हैं, ESE करना चाहते हैं या पीएसयू करना चाहते हैं, या हो सकता है कोई ये तीनों ही करना चाहे, कोई भी एक मिल जाए, ये भी होता है बहुत सारे स्टूडेंट्स का। तो आपको पता होना चाहिए कि आप ये काम क्यों कर रहे हैं। देखिए, आपने एक गोल सेट किया है, these all are your goals. तो आपको पता होना चाहिए कि ये गोल आपने लाइफ में क्यों बनाया, क्योंकि ये लाइफ चेंजिंग थिंग्स हैं दोस्तों। आपने GATE में एडमिशन ले लिया थ्रू एमटेक किसी आईआईटी के अंदर, या आपने कोई पीएसयू लिया है GATE के थ्रू, या आपने इंजीनियरिंग सर्विसेज से, अ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए काम करने का डिसीजन लिया है, तो आपको आइडिया क्लियर होना चाहिए कि आप ये क्यों करना चाहते हो। There may be many reason, there may be the reason of financial, कि हमारी फैमिली में इतना फाइनेंशियली कोई साउंड नहीं है तो I want to become financially sound by getting these, it's okay, very fine. लेकिन आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए कि आप GATE इंजीनियरिंग सर्विसेज या पीएसयू क्यों करना चाहते हो, और उसको एक ए फोर के पेपर में ये लिख लें कि मैं GATE क्यों करना चाहता हूं। GATE ESE भी हो सकता है, पीएसयू भी हो सकता है, लेकिन वहां लिखें वाई। इस पेपर को हमेशा अपने पास रखें।
जेब में नहीं, लेकिन अपने किसी बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह पे रखें जहाँ आप इस पेपर को इजीली ढूंढ के फिर कभी पढ़ सकें। टाइम लीजिए, पता करिए कि आप सच में GATE/ESE या PSU क्यों करना चाहते हो। गोल तो बनाया है लेकिन क्यों? फाइनेंशियल हो सकता है, सोशल हो सकता है, it may be social cause, ठीक है, आप देश की सेवा करना चाहते हैं सच में, आप हायर स्टडीज करना चाहते हैं, that may be a reason. या तीसरा रीजन हो सकता है ईगो सेटिस्फाई करना। आप लोगों को प्रूव करना चाहते हो कि आप एग्जिस्ट करते हो, आप में पोटेंशियल है, that may be a reason, it is no harm. But आपका रीजन जो है वो बिल्कुल क्लियर लिखा हुआ होना चाहिए किसी एक जगह पे जो आपको पता है। I don't want कि आप सबको बताएँ कि आपने GATE क्यों चुना है, लेकिन आपको अपने आप को पता होना चाहिए कि आपने ये गोल क्यों चुना है। This is very important. Most of the student don't work on these things. वो सोचते ही नहीं हैं और बस चालू कर देते हैं। बट एक बार उसको लिख लीजिए, आप देखेंगे आपको एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी, क्योंकि आपको पता चल गया है अब एग्जैक्टली कि आप गो-, आपका जो ये गोल बनाए हैं ये क्यों बना है। So the first thing is why. अगर इसको सही ढंग से बोला जाए तो आप वाई का आंसर दे रहे हो, क्यों करना है, ठीक है। Now the second thing is how. आप ये तैयारी कैसे करोगे? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका स्टूडेंट आंसर नहीं लिखता है। कैसे? मैं दो तरीके हैं, पहला सेल्फ और दूसरा कोचिंग। आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि मैं किस तरीके से ये गोल को पाऊँगा। सेल्फ स्टडी करके पाऊँगा, it's okay, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं कोचिंग करके पाऊँगा, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें देखिए दो तरीके की कोचिंग्स आजकल चल रही हैं। पहली कोचिंग जो क्लासरूम कोचिंग कहलाती है, they are very expensive. And second जो कोचिंग चलती है वो हमारे जैसी है जो ऑनलाइन है, they are less expensive. इसमें हम सब कुछ आपको ऑनलाइन आपके घर बैठे प्रोवाइड कर देते हैं। आप अपने घर पे जब चाहें तब बैठ के पढ़ सकते हैं। अभी-अभी हम लॉन्च करने जा रहे हैं ESE पेपर 1 की भी स्टडी मटेरियल विथ वीडियोस। तो सारे वीडियोस और नोट्स ESE 1 का जो पार्ट 1 है जनरल स्टडीज का, वो हम लॉन्च कर रहे हैं वेरी सून, ठीक है। I expect कि हम 15 टू 20 जुलाई तक of 2017 we will announce the course.
तो अगर आपको ये वाले वीडियोस अच्छे लगते हैं हमारे, आप जनरल स्टडीज़ पढ़ना चाहते हैं तो you are most welcome for the online series. ये आपको घर पे बैठे वीडियोस मिलेंगे, आप इन वीडियोस को घर पे देख सकते हैं। तो वापस I am coming back to how. तो ये आपको डिसीजन लेना है कि आप कौन से प्रोग्राम में जाना चाहते हैं, that is very important. तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि मैं क्या करने वाला। अगर आप सेल्फ करने वाले हैं, नो हार्म इन डेट, इसमें बिल्कुल गलती नहीं है दोस्तों, बट आपका मेंटर अच्छा होना चाहिए। अगर कोई सीनियर है या आपके फैमिली में कोई है तो उसको आइडिया होना चाहिए कि आपको किस तरीके से तैयारी कराई जाए, क्योंकि कॉम्पिटिटिव माहौल है, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स पास आउट हो रहे हैं हर ब्रांच के अंदर, तो अकेले करेंगे तो दिक्कतें आएंगी। तो मेंटर साउंड होना चाहिए। इसमें आपको डायरेक्टली मेंटर मिल जाते हैं, क्लासरूम प्रोग्राम हो तब भी और ऑनलाइन प्रोग्राम हो तब भी। तो it is your part to decide how. This is again a very important. ये भी आप ए फोर शीट में सेकंड स्टेप लिख लीजिए, वाई एंड then how, ये लिख लीजिए। ठीक है, ऐसा नहीं है कि ये चेंज नहीं हो सकते, हो सकते हैं दो महीने तीन महीने बाद आप हो सकता है आप सेल्फ स्टडी से कोचिंग में आ जाएं, बट आपको उस समय लिखा हुआ होगा कि मैंने ये डिसीजन लिया था। ठीक है, इसको आप फिर रिव्यू कर सकते हैं कि अब देखते हैं कि जो मैंने पहले लिखा था उसमें कुछ चेंजेस तो नहीं आ गए। That is okay, perfectly fine. Now the third is the another important thing, time. आप किस टाइम पे ये गोल अचीव करना चाहते हैं। देखिए, गोल और प्लान में एक ही अंतर है। गोल में टाइम फिक्स होता है। जैसे कि अभी it is July 2017, आप कब वीडियो देख रहे हैं I don't know, लेकिन आप आज की डेट जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं तब से ये डिसीजन लीजिए कि किस टाइम तक मैं इसको अचीव कर लूंगा। अगर उस टाइम तक अचीव नहीं कर पाया तो मैं हार मानते हुए बाहर निकल जाऊंगा। Write down the time, might be it is 3 years, no issue, but you should be clear. It might be 1 year, it might be 6 month, but आपको पता होना चाहिए when to step out, आप कब बाहर निकल जाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास टाइम का प्रेशर नहीं है तो आप कभी भी सीरियसली तैयारी नहीं कर पाएंगे। अगर आपको सीरियसली तैयारी करनी है दोस्तों तो गोल के साथ टाइम होना बहुत जरूरी है। किस टाइम तक, you have to write the date. तो थर्ड पॉइंट आपको लिखना है टाइम।
बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे कि आप खोल के देख सकें और रिव्यू कर सकें कि आपको सही में उस डायरेक्शन में जा रहे हो कि नहीं। एक टाइम प्रेशर बनाना बहुत जरूरी है। इनफाइनाइट टाइम किसी के पास नहीं होता दोस्तों। Now the fourth point is money. कितना पैसा आप लगाने को तैयार हो वो यहां से डिसाइड होगा। तो ये आपस में इंटरलिंक है, ठीक है। तो आपको एक बजट बनाना होगा कि मैं इतने पैसे इसके लिए लगाने को तैयार हूं, ये आपको क्लियर होना चाहिए। अगर आप इन क्लासरूम कोचिंग्स में जाते हो तो I think your budget should be nearly around 2 lakhs to 2.5 lakhs. और अगर आप हमारी वाली लाइन में आते हो तो I can say it is 30,000 to 40,000 rough estimation. क्योंकि इसमें क्लासरूम कोचिंग के अलावा रुकना, ट्रांसपोर्टेशन और बहुत सारे ऐसे खर्चे शामिल हैं जो कि आपको दिखते नहीं है, they are hidden. आप किसी मेट्रो में जाके रहते हो, आप कहीं पे कमरा लेते हो, आपका वहाँ खाने पीने का अलग अंदाज होता है, सब कुछ के लिए आपको ये एस्टिमेशन लगाना पड़ेगा, ठीक है। आपको इसमें पार्ट्स में आप डिवाइड भी कर सकते हो, मैं इतने की बुक्स खरीदूंगा, इतने का फोटोकॉपी होगा, ये चीजें भी आप लिख सकते हैं, जिससे कि आप हर रोज पैसे बचाने का नहीं सोचें। आपका दिमाग एकदम क्लियर रहे कि मेरे को इतना पैसा तो खर्च करना है, ये खर्चे बगैर मेरा गोल अचीव नहीं होगा। तो आपको बिल्कुल क्लियर होना है। बहुत सारे लोग हैं जो बुक्स को खरीदने में कंजूसी करते हैं, क्योंकि उनको अपना बजट ही नहीं पता होता है कि आप कितना पैसा खर्च करने वाले हो। तो वो बुक्स बचाने की कोशिश करते हैं, नोट्स बचाने की कोशिश करते हैं, फोटोकॉपी नहीं कराएंगे, प्रिंट आउट्स नहीं लेंगे, फॉर्म्स नहीं भरेंगे, नहीं पैसा लग जाएगा, ठीक है। आपको कहीं एग्जाम देने आना जाना पड़ सकता है तो ट्रेन का खर्चा लग सकता है। तो आपके दिमाग में एक क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए कि मैं किस प्रोग्राम में जाऊंगा और उसमें कितने पैसे खर्च होने वाले हैं। अगर आप ये क्लियर रखेंगे तो आप हर बार छोटे-छोटे पैसे बचाने का नहीं सोचेंगे। आपको पता है कि मेरा प्लान क्या है, मेरे पास कितना टाइम है और मेरे पास कितना पैसा है। आप अपने पेरेंट्स से एडवाइस ले सकते हैं कि मेरे को इतना खर्चा लगेगा ये गोल अचीव करने में, so they can give you a feedback कि हाँ इतना पैसा लगाना ठीक है या नहीं।
So this is a very important part कि आपको बजट पता हो कि इस पूरे गोल में कितना पैसा लगने वाला है। This is the fourth most important thing. Now the last fifth is review. इन चारों पॉइंट को आप रिव्यू करते जाइए जब तक कि गोल अचीव ना हो। इसका मतलब यह है कि क्या कहीं आपका दो महीने बाद या तीन महीने बाद कारण बदल तो नहीं गया? ठीक है, आप सेल्फ से चालू हुए थे, कोचिंग में तो नहीं आ गए, कोचिंग में आए तो आप क्लासरूम कोचिंग से ऑनलाइन में तो नहीं आ गए, क्या आपका टाइम चेंज हो गया है क्या पैसे का, कि इतने पैसे खर्च हो गए अब इससे ज्यादा पैसा खर्च करने को नहीं है। सो, आप देखेंगे कि ये चारों चीजें इंटरलिंक्ड हो जाएँगी इस रिव्यू में। पहली बार मत करिएगा, जब आप पंद्रह दिन एक महीने बाद रिव्यू करें तब देखिए कि क्या सच में आप उसी पाथ पे जा रहे हैं जो आपने फर्स्ट डे किया था, या अब कुछ कुछ चीजें चेंज हो गई है। This is very important. और मैं कह सकता हूं दोस्तों अपने एक्सपीरियंस से कि 99% स्टूडेंट के पास ये ए फोर शीट होती ही नहीं है। They never work. उनको लगता है कि दिमाग में सब कुछ हो रहा है, मेरे दिमाग में क्लियर है, दिमाग में कुछ क्लियर नहीं रहता। क्लियर रहता है पेपर, और आप लिखिए, आपको बहुत सारी चीजों के सरप्राइजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे। हमको लगता है हम दिमाग में सब कैलकुलेशन अच्छे से कर सकते हैं, ये सब कहने की बातें हैं, प्लानिंग वगैरह कुछ नहीं होता, सब कुछ अपने आप हो जाता है। ऐसा नहीं है दोस्तों। You see big and mega projects जो गवर्नमेंट करती है, कॉरपोरेट्स करते हैं, उनका एक बिल्कुल एजेंडा फिक्स होता है और वो इसी तरह से काम करते हैं। ये हम लोग, मैं जो पढ़ाता हूँ प्रोजेक्ट प्लानिंग, उसमें ये बहुत डिटेल <laughs> में पढ़ाऊंगा आप लोगों को, लेकिन वो प्रोजेक्ट से रिलेटेड होगा। ठीक है, एक प्रोजेक्ट किस तरह एग्जीक्यूट होता है। लेकिन सेम चीज यहां पे आप पे भी लग रही है। आपका GATE करना एक प्रोजेक्ट है, आपका ESE करना एक प्रोजेक्ट है, आपका PSU करना एक प्रोजेक्ट है। तो आपका प्रोजेक्ट कैसे हो रहा है ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। ठीक है, ये सब कुछ इंटरलिंक्ड है दोस्तों। ये मैं चार्ट से आपको कुछ इस तरीके से समझाऊंगा। ठीक है, आपका मोटो यहाँ आ जाएगा, then how यहाँ आएगा, टाइम यहाँ आएगा, then budget यहाँ आएगा, and they all are interlinked. ये हम लोग वहां डिस्कस करेंगे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में, but this is very important. अगर आपने अभी तक ये ए फोर शीट नहीं बनाई है तो I request you आप ए फोर शीट जरूर बनाएं।
ये आपको कॉन्फिडेंस देगा, गाइडेंस देगा। ठीक है, इसको आप एटलीस्ट पंद्रह दिन में एक बार जरूर देखें, for five minutes, not more than that. पहली बार बनाएं तब थोड़ा टाइम लें, अपने पेरेंट्स से कंसल्ट करें, अपने कोई सीनियर है उनसे कंसल्ट करें, अपने रिश्तेदारों से कंसल्ट करें, जिसको भी आप लगता है कि who can give you the feedback, उनसे कंसल्ट करें और ये एक शीट बना लें। उसके बाद हर पंद्रह दिन या वन मंथ बाद इसको रिव्यू करते रहें, आप कहाँ जा रहे हैं। I can assure you, अगर आप इस तरीके से प्लान करके तैयारी करेंगे, no one can stop you from achieving your desired goal. आपके डिजायर गोल को कोई नहीं रोक सकता। I will only से मस्त रहिए, अपनी इंजीनियरिंग को एंजॉय कीजिए, अपने गोल को एंजॉय कीजिए। Thank you very much.